आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
क्वेश्चन हमारे पास है कि भुजा स्मॉल ए तथा द्रव्यमान स्मॉल एम की किसी एक समान वर्गाकार प्लेट पर विचार कीजिए। इस प्लेट का उस अक्ष के परितः जो इसके तल के लंबवत है और वो इसके किसी एक कोने से होकर के गुजरती है, जड़त्व आघूर्ण का मान होगा, ये पूछा जा रहा है। मान के रूप में हमारे पास एक बटे दो, एक बटे बारह एम ए स्क्वायर, सात बटे बारह एम ए स्क्वायर, दो बटे तीन एम ए स्क्वायर या पाँच बटे छः एम ए स्क्वायर के रूप में दिया हुआ है। कौन सा मान यहाँ पर सही होगा वो हमें समझना है। तो सबसे पहले हम किसी एक वर्गाकार प्लेट की संरचना देख लेते हैं, ठीक है। वर्गाकार प्लेट हमारे पास कुछ इस तरह से हुई। अब अगर हम उसके कोनों को दे नाम तो ए, बी और सी डी हमने नाम दिया। उसके केंद्र को अगर हम देख, देखना चाहते हैं तो केंद्र को ओ हमने नाम दे दिया है। जबकि उसकी लंबाई की बात करें हम, ठीक है, लंबाई और चौड़ाई की बात करें तो ये स्मॉल ए और ये चौड़ाई एक तरफ और हम देखें तो वो भी कितना होगा, वो भी स्मॉल ए के ही बराबर होगा। कुल मिला के अगर हम इसके द्रव्यमान की बात करें तो स्मॉल एम के रूप में प्रदर्शित होता है इस वर्गाकार प्लेट के लिए, ठीक है। अब प्लेट के लिए उस अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण का मान हमें निकालना है जो उसके तल के लंबवत हो और इसके किसी एक कोने से होकर के गुजरती है। अगर हम इसे थोड़ा समझाना चाहें तो ये किस तरह से बनेगा देखिएगा। इसका अक्ष जो लंबवत अक्ष होगा वो कुछ इस तरह से बनेगा। अभी हम अगर इसे दर्शाने की कोशिश करते हैं तो देखिए कुछ इस तरह से, ठीक है। और इसी अक्ष के जड़त्व आघूर्ण का मान चाहिए होगा, ठीक है। इसके लिए हमें सबसे पहले देखना होगा कि उसके केंद्र से इसी प्रकार का जो अक्ष है इस तल के लंबवत अगर निकलता है तो वो किस तरह का बनेगा। तो हम इसे दर्शाना चाहें तो वो कुछ इस तरह से बनता है, ठीक, ये है और ये बनता है हमारे लिए सीधा, ठीक, इतना हुआ। तो ये जो अक्ष हमारे पास होगा अभी का, ये अक्ष होगा z z डैश अक्ष, ठीक है। और अगर किसी एक कोने से होकर ए से होकर के जा रहा है तो एस एस डैश अक्ष नाम दे दिया, ठीक है। इस अक्ष के प्रति जड़त्व आघूर्ण का मान हमें निकालना होगा। जबकि इन दोनों अक्षों के बीच की जो लंबवत दूरी की अगर बात करें, क्योंकि अगर हमें समानांतर अक्ष पर में उपयोग करना है तो ये जो दोनों के बीच की दूरी है वो कितनी रहेगी, इस भुजा के आधे के मान के बराबर, मतलब ए बटे दो के बराबर, ठीक है। तो हमें पहले देखना है केंद्र के प्रति इस वर्गाकार प्लेट के लिए उसका जड़त्व आघूर्ण का मान कितना होगा। तो हम इसे लें तो हम इसे लिखेंगे आई जेड जेड अक्ष के प्रति जड़त्व आघूर्ण का मान, ठीक है। बिंदु ओ से गुजरने वाले अक्ष के परितः वो कितना हो जा रहा है, कुल द्रव्यमान यहाँ पर है m, और इस तरह से अगर हम भुजा के लिए प्रत्येक भुजा के लिए उसके मान को देखें तो ए स्क्वायर बटे छः होता है, ठीक है। आई जेड जेड डैश अक्ष के प्रति, मतलब उस वर्गाकार प्लेट के लिए उसके केंद्र से होकर जाने वाले और उसके लंबवत होकर जाने वाले अक्ष के प्रति जड़त्व आघूर्ण का मान आई जेड जेड डैश के रूप में हमारे पास एम ए स्क्वायर बटे छः होता है, ठीक है। अब इसे हम देखें एस एस डैश अक्ष के प्रति तो वो भी क्या होगा, उसके समानांतर ही होगा। तो हम यहाँ पर उपयोग करते हैं समानांतर अक्ष प्रमेय का। अब समानांतर अक्ष प्रमेय के लिए इन दो बिंदुओं ए और ओ की लंबवत दूरी का मान हमें चाहिए, ठीक है। तो वो कितना होगा, वहां पर ए और ओ के बीच की दूरी है वो होगी ए बटे वर्गमूल दो के रूप में, ठीक है। तो हम इसे क्या लिखें, समानांतर अक्ष प्रमेय से हम उसे लिखेंगे। हमें निकालना है आई एस एस डैश के प्रति जड़त्व आघूर्ण जो उसके कोने ए से होकर के जाती है। तो इसका मान होगा आई जेड जेड डैश अक्ष के प्रति जड़त्व आघूर्ण। कुल द्रव्यमान को अगर हम यहाँ पर लें तो इसे स्मॉल एम के रूप में हम ले रहे हैं क्योंकि क्वेश्चन पे स्मॉल एम हमें दिया हुआ है। और अगर हम वो दूरी देख रहे हैं, लंबवत दूरी की बात करें तो हमारे पास है ए बटे वर्गमूल दो के रूप में और इसका हमने करना है करना है स्क्वायर, ठीक है। तो आई एस एस डैश यहाँ पर होगा तो इसका मान आई जेड जेड डैश अक्ष के प्रति जड़त्व आघूर्ण एम ए स्क्वायर बटे छह के रूप में प्लस हम यहाँ पर करें तो एम ए स्क्वायर बटे यहाँ पर बनता है दो के रूप में, ठीक। हल करें तो कितना आएगा, नीचे आएगा छः, यहाँ पर बनता है एम ए स्क्वायर प्लस यहाँ पर बनता है तीन एम ए स्क्वायर के रूप में, ठीक है। तो ये मान क्या होगा, मान यहाँ पर होगा चार एम ए स्क्वायर बटे छः के रूप में, ठीक है। तो हम इसे क्या लिखें, आई एस एस डैश अक्ष, तो आई एस एस डैश अक्ष के प्रति जड़त्व आघूर्ण का मान हमारे लिए आता है दो बटे तीन एम ए स्क्वायर के रूप में, ठीक है। और यही हमारे लिए क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। तो इसे हम विकल्प में देख लें तो कहाँ पर हमें मिल रहा है, यह हमें मिल रहा है विकल्प सी पर। तो विकल्प सी क्वेश्चन का सही आंसर है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।